चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आपको नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। जय संतोषी मां। दोस्तों, आपका स्वागत है। आइए जानते हैं आज आपकी राशियों में क्या कहा गया है और आपका दिन कैसा रहेगा। हम शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। 1 अक्टूबर 2024 मंगलवार, आश्विन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि रात नौ बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद अमावस्या तिथि शुरू हो जाएगी। उत्तरा फाल्गुनी नामक नक्षत्र सुबह नौ बजकर सोलह मिनट तक विद्यमान रहेगा। आज का राहु काल यानी दिन का सबसे अशुभ समय दोपहर तीन बजकर तेरह मिनट से चार बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। वहीं आज का अभिजीत मुहूर्त जो दिन का सबसे शुभ समय है दोपहर ग्यारह बजकर बावन मिनट से बारह बजकर उनतालीस मिनट तक रहेगा। आज चंद्रमा सिंह राशि में संचार करेगा जबकि सूर्य कन्या राशि में स्थित रहेगा। 1 अक्टूबर 2024 मंगलवार को आपके साथ लगातार पूर्ण वफादारी, सहायता और समर्थन बना हुआ है। आज आपके पास किसी का बदला उतारने और उसका साथ देने का एक अवसर आएगा। आपको इस समर्थन में एक कठिन स्थिति का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन अंततः आपका रिश्ता मजबूत होगा। आपको दया और कृतज्ञता के भाव के साथ साहसी बने रहना होगा। आप इस समय रचनात्मक और आध्यात्मिक रूप से उत्साहित हैं और संगीत या फैशन के माध्यम से स्वयं को व्यक्त करने के लिए यह एक उपयुक्त समय है। भौतिक संपत्ति आपकी ओर आकर्षित हो सकती है, लेकिन अनावश्यक वित्तीय जोखिमों से बचना जरूरी है। परिवार, बच्चों या बुजुर्गों के साथ अच्छा समय बिताएं। पार्टनर के साथ बिताया गया रोमांटिक समय यादगार रहेगा। पूर्णतावादी और प्रतिभाशाली दो शब्द हैं जो आज आपके लिए पूरी तरह से सही बैठते हैं। आज का दिन अतिरिक्त जिम्मेदारियों, छोटी यात्राओं, फोन कॉल, ईमेल और अन्य संचार माध्यमों में बीतने वाला है। नए संबंध भी स्थापित होंगे। सफलता हासिल करने के लिए तीन चीजें बहुत जरूरी हैं: सही समय, सही सोच और सही तरीका। संतान से संबंधित पिछले कुछ समय से चल रही किसी समस्या का समाधान मिलने से आपको राहत मिलेगी। नजदीकी रिश्तेदार से शुभ समाचार भी मिल सकता है। आर्थिक स्थिति को लेकर बनाई गई योजनाओं को क्रियान्वित करने का यह एक अनुकूल समय है। आर्थिक स्थिति सुधारने के लिए जो योजना आपने शुरुआत में बनाई थी वह आपके लिए सही साबित होगी। यह बात आपको स्पष्ट होगी कि दूसरों की बातों के कारण आपके विचारों में जो परिवर्तन आया है वह सकारात्मक रहेगा।
दूसरों की मदद मिलेगी, लेकिन उनके विचार आपके लिए नकारात्मक रहेंगे। आपसे जुड़े लोगों के विचारों पर ध्यान देने की आवश्यकता है। नकारात्मक विचारों का असर आपके स्वभाव पर न पड़ने दें। काम के विस्तार के लिए अपेक्षा से अधिक निवेश करना होगा। रिलेशनशिप से संबंधित दिक्कतें दूर होंगी। सेहत में सुधार के लिए खानपान में बदलाव करना जरूरी है। आप अपने बजट और खर्चों को लेकर सोच विचार में रह सकती हैं। काम की व्यवस्था की वजह से आप परिवार को पूरा समय नहीं दे पाएंगे। मानसिक रूप से आज आपकी परेशानी बनी रह सकती है, इसलिए आपको आज किसी संबंध की मदद के लिए आगे आना होगा। कारोबार के मामलों में आज का दिन आपके पक्ष में रहेगा और आपकी कमाई बनी रहेगी। घरेलू जरूरतों पर आज आपको धन खर्च करना पड़ सकता है। लव लाइफ में आज वाणी पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता है। आपके बढ़ते खर्चे आपको परेशान कर सकते हैं। आपकी इनकम तो अच्छी रहेगी, लेकिन खर्च बढ़ने के कारण आप उस इनकम का पूरा मजा नहीं ले सकेंगे। आपको कुछ तनाव रहने वाला है, लेकिन आपके सहयोगी कामों में आपका पूरा साथ देंगे। आपके विरोधी आपको परेशान करने की कोशिश करेंगे। आपको आज मनपसंद भोजन करने का अवसर मिलेगा, जिससे आपका मन खुश रहेगा। आपको बिजनेस में कोई बड़ा जोखिम लेने से बचना होगा। धार्मिक अनुष्ठानों में शामिल होने का मौका प्राप्त होगा और कार्य में गति बनी रहेगी। आपकी योजनाएं सफल होंगी और नए कार्यों की प्राप्ति होगी। दोपहर का समय अनुकूल रहेगा। आर्थिक मामलों में तेजी रहेगी और मित्रों से सहयोग मिलेगा। समाज में आपका वर्चस्व भी बना रहेगा। सावधानी बरतें। किसी भी विपरीत परिस्थिति में अपने गुस्से और वाणी पर नियंत्रण रखना जरूरी है। समय के अनुसार अपने व्यवहार में परिवर्तन लाएं। कुछ लोग आपका अहित करने का प्रयास करेंगे, लेकिन वे सफल नहीं हो पाएंगे। इसीलिए दूसरों की चिंता किए बिना अपने कार्यों पर ध्यान केंद्रित करें। अब बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी के संबंध सुखद रहेंगे। किसी निकट संबंधी से शुभ समाचार मिलने से आपको प्रसन्नता मिलेगी। प्रेम संबंधों के मामलों में भी आप लकी रहेंगे और आप किसी अलग संस्कृति या दूसरे देश के निवासी के प्रति आकर्षित हो सकते हैं। आप इस आदमी के लिए काफी उत्सुक और भावनात्मक अनुभव करेंगे। जब आप उसके साथ होंगे तो आपको बाकी दुनिया से कोई मतलब नहीं रहेगा। अगर भगवान ने चाहा तो इस संबंध को जल्द ही कोई ठोस रूप भी मिल सकता है। भाई बहन से संबंधित कुछ चिंताएं आपको परेशान कर सकती हैं। संभव है कि आपका बनाया कोई कार्यक्रम रद्द हो जाए या यात्रा में विलंब हो, जिससे आपके रिश्ते में खटास आ सकती है। किसी खास से बातचीत से आपके दिल में खुशी की लहर दौड़ सकती है और कुछ रोमांटिक पल भी मिलने की संभावना है।
आज का दिन आप अतिरिक्त कामों, यात्राओं, फोन कॉल आदि में व्यस्त रहने वाले हैं। आपकी सकारात्मक ऊर्जा, आत्मविश्वास और अनुरागपूर्ण स्वभाव से कोई भी आपको और अधिक जानना चाहेगा। आज लड़कियों को कुछ ऐसे प्रस्ताव मिलने वाले हैं जिनका वे लंबे समय से इंतजार कर रही थीं। शारीरिक सुख भी आज आपके कार्ड्स में है। बात करते हैं करियर की। भाई बहन की परेशानियों और पड़ोसियों की समस्याओं से ध्यान हटाकर अपने काम में मन लगाएं। आज किसी प्रोजेक्ट या मीटिंग के लिए बनाई गई यात्रा की योजनाएं रद्द करनी पड़ सकती हैं। आपके नेतृत्व, गायन या अन्य कला कौशल आपको धन कमाने और पहचान बनाने के कई सुनहरे मौके प्रदान करेंगे। आप अपनी कंपनी के चमकते सितारे हैं और आपके प्रदर्शन के कारण आपको सम्मान और प्रशंसा की दृष्टि से देखा जा सकता है। प्रसिद्धि, शक्ति, प्रतिष्ठा और गर्व आपको सब कुछ मिलेंगे। जब आप कोई कार्य शुरू करते हैं तो सबसे पहले यह जान लें कि आपको क्या जरूरत है। धन से संबंधित कुछ समस्याएं आ सकती हैं और आपको यह समझना होगा कि कौन सा खर्च जरूरी है और कौन सा गैर जरूरी, अन्यथा आपको वित्तीय संकट का सामना करना पड़ सकता है। अगर आप अपनी आय बढ़ाना चाहते हैं तो आपको कुछ नवीनतम प्रौद्योगिकी का समावेश करना होगा और यह निर्भर करेगा कि आप उसका कितना फायदा उठा सकते हैं। व्यापार के आज के समय में महत्व पर भी निर्भर करेगा। कारोबार में निजी व्यस्तता के कारण आप भरपूर समय नहीं दे पाएंगी, लेकिन सहयोगियों और कर्मचारियों का उचित सहयोग बना रहेगा, जिससे व्यवस्था भी सही बनी रहेगी। इस समय नौकरी पेशा लोग अपने प्रोजेक्ट को लेकर तनाव में रहेंगे, जिसका असर सेहत पर पड़ेगा। अब बात करते हैं सेहत की। मौसम के अनुकूल अपना आहार और विहार रखें। ड्यूटी और गैस की समस्या से राहत पाने के लिए अपनी दिनचर्या व्यवस्थित रखना बहुत जरूरी है। आज आप अपने भीतर बहुत शक्ति महसूस करेंगे। निराशा की जो भावना कुछ दिनों से आपके भीतर भरी हुई थी, वह आज गायब हो जाएगी। आप अपनी अंदर की अविश्वसनीय मानसिक शक्ति का अनुभव करेंगे और किसी भी काम को शुरू करने के लिए खुद को तैयार पाएंगे। हालांकि इस बात का ध्यान रखें कि अपने आत्मविश्वास की जोश में अव्यवहारिक और असंभव कामों को हाथ में न लें। आज के दिन ग्रहों की स्थिति आपकी राशि के लिए विशेष अनुकूल है, खासकर यदि आप वित्तीय निर्णय लेने या निवेश करने की सोच रहे हैं। आपके लिए यह समय बेहद लाभकारी हो सकता है, चाहे आप रियल एस्टेट में निवेश करना चाहते हो या शेयर बाजार में हाथ आजमाना चाहते हो।
आज आपके लिए इन क्षेत्रों में सफलता प्राप्त करने की अच्छी संभावना है। यदि आप क्रेडिट कार्ड के लिए आवेदन करने या किसी बीमा योजना में निवेश करने का विचार कर रहे हैं तो ग्रहों की स्थिति आपकी राशि के लिए अनुकूल नजर आ रही है, जिससे ये निर्णय आज आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी में निवेश करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन शुभ संकेत लेकर आया है, विशेष रूप से यदि आप लंबे समय से इस क्षेत्र में कदम रखने की योजना बना रहे हैं। इसके अलावा अगर आप बिजनेस लोन लेने या मकान खरीदने का विचार कर रहे हैं तो आज का दिन इस दिशा में कदम बढ़ाने के लिए आदर्श रहेगा। ग्रह नक्षत्र आपके पक्ष में है और यह समय आपकी राशि के लिए नई संभावनाओं के द्वार खोल सकता है। ऑनलाइन बैंकिंग से जुड़े कार्यों में भी आज सफलता प्राप्त होने के संकेत हैं। यदि आप डिजिटल मार्केटिंग या ई कॉमर्स जैसे क्षेत्रों में काम कर रहे हैं तो आज आपके लिए नए अवसर सामने आ सकते हैं। यह दिन आपके व्यवसाय को एक नई दिशा देने में सहायक हो सकता है, खासकर यदि आप नई योजनाओं पर काम कर रहे हैं। Software as a service, SaaS कंपनियों से जुड़े जातक या वेब होस्टिंग के क्षेत्र में कार्यरत लोग भी आज किसी नए प्रोजेक्ट या पार्टनरशिप की शुरुआत कर सकते हैं, क्योंकि आपकी राशि के लिए यह समय बेहद अनुकूल है। स्वास्थ्य बीमा में निवेश करना हो या किसी कानूनी सलाह की आवश्यकता हो तो आज का दिन आपकी राशि के अनुसार शुभ है। कानूनी मसलों में आपको आज बेहतर परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। वहीं यदि आप ड्रॉप शिपिंग व्यवसाय में नई साझेदारियां करने की सोच रहे हैं तो आज का दिन इसके लिए उपयुक्त है। ग्रहों की अनुकूल स्थिति के कारण यह साझेदारियां आपके लिए भविष्य में फायदेमंद साबित होंगी। इसके अलावा यदि आप ऑनलाइन पैसे कमाने के नए तरीकों की तलाश में हैं तो आज का दिन आपके लिए अत्यधिक शुभ रहेगा। आपकी राशि को नए अवसर मिल सकते हैं और आप अपनी योजनाओं में सफलता प्राप्त कर सकते हैं। कुल मिलाकर आज का दिन आपकी राशि के लिए कई संभावनाओं और अवसरों से भरा हुआ है। चाहे आप निवेश की सोच रहे हों, किसी व्यावसायिक निर्णय के बारे में विचार कर रहे हों या अपने व्यक्तिगत जीवन में कुछ नया शुरू करना चाहते हों, आज ग्रह नक्षत्रों की स्थिति आपके पक्ष में है और आपको सफलता प्राप्त हो सकती है। इसलिए आज के दिन का पूरा लाभ उठाएं और अपने लक्ष्यों की ओर दृढ़ता से कदम बढ़ाएं। आज का उपाय यह है कि आप सुबह सुबह स्नान करके हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल चढ़ाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। जीवन में हमेशा सकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ें और आपका दिन शुभ हो।